प्रमे साथ कथन वृत के किसी चाप द्वारा केंदर पर अंतरित कोण वृत के परिधी के शेश भाग के किसी बिंदू पर अंतरित कोण का दुगना होता है ज्यात है वृत के एक चाप PQ द्वारा केंदर पर बना कोण कोण P-O-Q और शेश परिधी के R बिंदु पर बना कोण कोण P-R-Q है सिद्ध करना है कोण P-O-Q बराबर दो गुणा कोण P-R-Q रचना बिंदु R को केंदर O से मिलाते हुए M तक आगे बढ़ाया उपत्ती त्रिभुज P-O-R में सबसे पहले हम देखते हैं कि यहाँ पर जो त्रिज्जा O-P है त्रिज्जा O-P है वो त्रिज्जा O-R से बराबर है यह जो है एक ही व्रित की त्रिज्जा O-P-R बराबर कोण O-R-P यह त्रिभुज की बराबर बुजाओ के के सम्मुक कोण बराबर होते हैं यहाँ पर हमने त्रिभुज के बराबर बुजाओ के सम्मुक कोण बराबर होते हैं नियम लगाया है उसी तरह से कोण P-O-M बराबर कोण O-P-R धन कोण O-R-P जो की बहिश कोण प्रम्मे हैं यह बहिश कोण प्रम्मे से हमने लिया है अब क्योंकि O-P-R और कोण O-R-P बराबर है तो हम इसे लिख सकते कोण P-O-M बराबर यहाँ पर हम कोण O-R-P के स्थान पे कोण O-P-R लेंगे कोण O-P-R धन कोण O-P-R बराबर दो गुणा कोण O-R-P यहाँ पर हम कोण O-P-M बराबर कोण O-P-R धन O-R-P यहाँ कोण O-P-R के स्थान पर कोण O-P-R के स्थान पर कोण O-R-P लेंगे कोण O-R-P धन कोण O-R-P बराबर दो गुणा कोण O-R-P इसे हम समी करण एक ले लेते हैं इसके बाद तरिभुज Q-O-R में यहाँ देखते हैं सबसे पहले हमारे पास O-Q बराबर O-R है यह एक ही वरित पर एक ही वरित की तरिजाएं है उसी तरह से कोण O-Q-R बराबर कोण O-R-Q जो की तरिभुज के बराबर भुजाओ के सम्मुक कोण है तरिभुज की बराबर बुजा के सम्मुक कोण है इसी तरह से आगे हम यहाँ पे कोण Q-O-M बराबर कोण O-R-Q धन कोण O-Q-R लेंगे यहाँ पे हमने बहिश कोण प्रमे लगाया है बहिश कोण प्रमे का प्रयोग किया है तो यहाँ पे हम इस कोण O-Q R के स्थान पर हम कोण O-R-Q लेंगे तो यहाँ पे हमें प्राप्त होंगा कोण Q-O-M बराबर दो गुणा कोण O-R-Q यह हमारा समीकरम दो इसका नाम देंगे हमने यहाँ पे कोण O-R यहाँ हमने यहाँ पे कोण O-Q-R के स्थान पर कोण O-R-Q लिया है और कोण O-R-Q धन कोण O-R-Q बराबर दो गुणा कोण ओ और क्यू होंगा अतहा समीकरण एक और दो को हम यहां जोड़ेंगे तो अतहा कोण पी ओ एम धन कोण क्यू ओ एम बराबर दो गुणा ओ आर पी धन कोण दो गुणा कोण ओ आर क्यू यहां पर हमने समीकरण एक वह दो को जोड़ने पर जोड़ने पर प्राप्त किया है अब कहीं हम कोण पी ओ एम चित्र में कोण पी ओ एम धन कोण क्यू ओ एम को जोड़ेंगे तो हमें प्राप्त होंगा कोण पी ओ क्यू बराबर दो को हम यहां उभैनिस निकाल लेंगे तो यहां बचेंगा कोण ओ आर पी धन कोण ओ आर क्यू जिसे हम कोश्टक में रखेंगे या कोण पी ओ क्यू बराबर दो गुणा यह दोनों कोणों का योग जो है वह बन जाएगा कोण पी आर क्यू से इस प्रमे में यही सिद्ध करना है अई अब हम प्रमे साथ की एक इस्तिति पर विचार करते हैं जब चाप एक अर्ध वृत हो